Good morning students, BVN online classes में आपका स्वागत है। आज हम class 6 के Chapter 6 पढ़ाने जा रही हूँ। ध्यान से सुने और देखें, समझें। कारक परिचय ये आपको पहले भी क्लास में बताया गया है और मैं ही बताई हूँ, ठीक है। कारक परिचय, जो कारक कितने होते हैं पहले? कारक 8 होते हैं। बिना पढ़ाए हुए हम पहले इंट्रोडक्शन दे देते हैं थोड़ा बहुत। तो कारक 8 होते हैं, कारक के चिन्ह भी बताए थे, कर्ता ने कर्म को, और विभक्तियाँ 7 होती है। लेकिन 7 विभक्तियाँ संबोधन लगा के 8 हुए, 8 विभक्ति और 7 विभक्ति 7 कारक के साथ उसे लगाएंगे और वाक्य बनाएंगे। ध्यान दीजिए, जिन शब्दों का क्रिया के साथ सीधा संबंध होता है उन्हें कारक कहते हैं, ठीक है। कारक की परिभाषा हो गया। शब्दों का क्रिया के साथ संबंध प्रकट करने के लिए जो प्रत्यय चिन्ह होता है, माने प्रत्यय चिन्ह लगाए जाते हैं, उन्हें कारक विभक्ति कहा जाता है, कहते हैं। संस्कृत में प्रयोग होने वाले कारक और उनकी विभक्तियां इस प्रकार है। आपको कॉपी में शायद होगा, ध्यान दीजिएगा। ये 6 क्लास में, 5 में भी बताई हूँ और 6 में भी बता रही हूँ। कारक चिन्ह और क्या विभक्ति, ध्यान दीजिए। कारक 8 हैं। कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए, अपादान से संबंध का के अधिकरण में पेपर संबोधन है अरे अहो अजी, ठीक है। अब इसके साथ विभक्ति कैसे जोड़ेंगे ये सीखिए। विभक्ति ये, ये जो चिन्ह हुआ ये कारक के चिन्ह हुआ। अब विभक्ति जोड़ेंगे, कर्ता को प्रथमा, कर्म को द्वितीया, करण को तृतीया और संप्रदान को चतुर्थी, अपादान से पंचमी, अधिकरण से षष्ठी और अधिकरण से षष्ठी और सब अधिकरण के सप्तमी और संबोधन के संबोधन, संबोधन के सेम टू सेम रहेगा। शब्द रूप ये पहले भी आपको याद कराया हुआ है, इसको हमको क्या पढ़ने की आवश्यकता है, लेकिन फिर भी आपको बताने के चलते पढ़ दे रही हूँ। बालक शब्द आकारांत, आकारांत पुल्लिंग, आकारांत कितने शब्द होते हैं वो सब पुल्लिंग बालक पर ही चलेंगे। जैसे बालका बालका बालका, नरह नरह नरह, मयूरा मयूर मयूरा, अश्व अश्व अश्व, इस तरह जितने भी होंगे आ की मात्रा आकारांत सब बालक पर चलेंगे। जैसे प्रथमा द्वितीय तृतीय सप्तमी विभक्ति लिख दिए और चिन्ह लगाइए तो बालका से क्या हो गया, एक बालक ने, बालका दो बालकों ने और बालका अनेक बालकों ने, बालकम एक बालक को, बालको दो बालक को और अनेक बालक को बालकान, ठीक है। तो बालका बालको बालका, बालकम बालको बालकान, बालके न बालका बालका बालकाय बालकाभ्याम बालकेभ्यः, बालकस बालकात बालकाभ्याम बालकेभ्यः, बालकस्य बालको बालका नाम नीचे हो जाएगा। और ये पंचमी तक के आपको बताया है।
इसमें पंचमी विभक्ति तक के ही बताया है तो इसमें से, ध्यान दीजिए, अपादान से और करण से दो गो चिन्ह है, वहाँ भी बता दिए थे। एक लगाव रखता है और एक अलगाव करता है, ठीक है? तो इसका हिंदी बता दिया है। तो हिंदी तो आपको भी मैं भी बताई थी, ये याद ही होगा कि एक बालके ना क्या हो गया, एक बालक के चाहे के द्वारा चाहे से, दो बालकों के द्वारा या बा, दो बालकों से, अनेक बालकों के द्वारा अनेक बालकों से। बालकाया एक बालक के लिए बालकाया, दो बालक के लिए बालकाभ्याम, अनेक बालकों के लिए बालकेभ्यः। बालकात एक बालक से बालकात, बालकाभ्याम दो बालक से और बालकेभ्यः अनेक बालक से, ठीक है। आप आ जाइए नेक्स्ट पेज में। षष्ठी, इसमें अस्या है, बालकस्य बालक्यो बालकानाम, और सप्तमी में बालके बालक्यो बालकेशु, हे बालका हे बालको हे बालका। इसमें है एक बालक का दो बालकों को अनेक बालकों को, एक बालक में चाहे एक बालक पर, अनेक बालकों में चाहे पर, और अनेक दो बालकों में चाहे दो बालकों पर, अनेक बालकों में अनेक बालकों पर। अब रहा संबोधन, हे बालक, इसमें कुछ नहीं है, इसे रिस्पेक्ट करने के चलते बोला जाता है, सिर्फ संबोधन का चिन्ह का प्रयोग करेंगे। हे बालका हे बालका हे बालका, तो हे बालक एक के लिए, हे दोनों बालकों के लिए बालकौ, और हे बालका अनेक के लिए। देखिए इस पर कितने रूप चलेंगे, ये पहले भी मैं बता चुकी हूँ कि छात्र, देव, नृप, वृक्ष, गज, अश्व, सुख, मयूर आदि अकारांत शब्द के रूप इन्हीं पुल्लिंग शब्दों पर बालक के समान चलेंगे, ठीक है। अब बालिका शब्द आ जाइए, ये आपको सातेता याद कराए हैं और बालिका के शब्द के रूप याद कराए हैं। बालिका शब्द आकारांत हुआ, जो शुरू में आ की मात्रा, जैसे बाल बालिका तो आ की मात्रा हो गया, तो उसी तरह लिखेंगे प्रथमा, द्वितीय, तृतीया, चतुर्थी, पंचमी, षष्ठी, सप्तमी, संबोधन। पढ़ने के लिए बता दिया जाए, बालिका, बालिके, बालिका, ये भी वही चीज होगा, एक लड़की के लिए, दो लड़की के लिए, अनेक लड़की के लिए। बालिका एक लड़की को, दो लड़की को, अनेक लड़की को। बालिका एक लड़की के लिए, दो लड़की के लिए, अनेक लड़कियां के लिए। उसी तरह जो ऊपर है ना वही सेम इसमें भी हिंदी वही होगा, लेकिन वो लड़का है आई लड़की है, बात इतना ही का अंतर है। ध्यान दीजिए, बालिकाया, बालिकाभ्याम, बालिक बालिकाभिः, बालिकाई बालिकाभ्याम बालिकाभ्यः, बालिकायाः बालिकाभ्याम बालिकाभ्यः, बालिकायाः बालिकयोः बालिकानां, बालिकायां बालिकयोः बालिकासु, हे बालिके हे बालिके हे बालिका। इसमें हे बालिका हे बालिके हे बालिका दीजिएगा। अब देखिए नोट, इसमें जो है इस पर कितने रूप चलेंगे इसका ही दिए दिया है। लता इसी पर चलेगा, सखा इसी पर, रमा इसी पर, चटका इसी पर, अजय इसी पर, शिक्षिका इसी पर, पिपलिका रोटिका आदि जो भी है इसी पर चलेगा। फल शब्द नपुंसक लिंग, ये हम आपको पहले ही बताते हैं कि तीन रूप आपको अच्छी तरह याद करना होगा। एक पुल्लिंग आकारांत, जितने पुल्लिंग वर्ग हैं उसी पर चलेंगे। एक स्त्रीलिंग लता या बालिका, जितने स्त्रीलिंग शब्द रूप हैं आकारांत के आकारांत के और उस पर चलेंगे। और नपुंसक लिंग जो है फलम फले फलानी पे जितने नपुंसक लिंग के रूप रहेंगे अक्सर, माने ज़्यादा कदा ही अलग रहेगा, लेकिन अक्सर रूप इसी पर चलेंगे। जैसे फलम फले फलानी, फलम फले फलानी, और शेष किस पर चलेगा? फलेना, पुल्लिंग की तरह चलेगा। फलेना फलाभ्याम फलै, फलाय फलाभ्याम फलेभ्य, फलात् फलाभ्याम फलेभ्य, फलस्य फलयो। नेक्स्ट पेज में देखिए, नेक्स्ट पेज में फलस्य फलयो फलानाम, अब फले फलयो फलेषु, हे फल हे हे फलम हे फले हे फलानी। इस पर के उनका रूप चलेगा, ध्यान दीजिए। पुस्तकम चक्रम नेत्रम गृहम मित्रम आम्रम क्रीडनाय कंदुकम रूपकानी आदि सब इसी पर चलेंगे। कंदुकम सब नपुंसकलिंग आकारांत के शब्द इसी पर चलेंगे। अब कुछ आ जाइए, पढ़ाई तो हो गई है, अब मौखिक आ जाइए, मौखिक क्वेश्चन ओरल के लिए। संस्कृत कति कारका सन्ति, संस्कृत नामानि वदत, कह रहा है कि संस्कृत में कितने कारक हैं, नाम बताइए। तो कारक कितने होते हैं? कारक आठ होते हैं। जो हिंदी है वही संस्कृत है, कारक नहीं बदलती है और हिंदी में विभक्तियाँ नहीं होती हैं। हिंदी में कारक ही होते हैं और संस्कृत में दोनों होते हैं, क्योंकि संस्कृत क्या है? हिंदी की जननी है। तो संस्कृत में कारक होते हैं और संस्कृत में कारक और विभक्ति दोनों होते हैं और हिंदी में सिर्फ कारक होते हैं। ध्यान दीजिए, कारक आठ होते हैं, क्या लिखिएगा? कितने कारक होते हैं? आठ होते हैं, नाम बताइए। तो कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए अपादान से संबंध कारकी के अधिकरण में पर संबोधन हे अरे अहो अजी। ठीक है, अब दूसरा क्वेश्चन, पाठ प्रतानि शब्द रूपाणि कंठस्थ कुरुत। पाठ के में दिए गए रूपों को याद करना है। ये तो मेरी काम नहीं है, ये आपके काम हो गया, ठीक है? याद करना है तीनों शब्द रूप। कर्म कारक के संप्रदान कारक च चिन्ह विभक्ति च वदत। कह रहा है कि कर्म कारक और संप्रदान कारक के चिन्ह और विभक्ति बताइए। तो कर्म कारक है कर्ता ने कर्म को, ठीक है ना, लड़कों को, लड़कियों को, फलों को, और तो उसका चिन्ह को है, मैंने संप्रदान के लिए है, जैसे राम के लिए यह किताब है, ठीक है, तो इसलिए संप्रदान कारक के लिए, लड़की के लिए यह रूम है, ठीक है। तो इस तरह के के लिए में संप्रदान रखता है स्थान और कर्म को लिए होता है और विभक्ति बताना है। हो गया। अब रिटर्न क्वेश्चन में आ जाइए। अरे अरे रिटर्न क्वेश्चन में देखिए, रिटर्न क्वेश्चन रिटर्न क्वेश्चन में कारक, कारकान विभक्ति, यह सेलेत कारकों को विभक्ति के साथ मिलाना है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। आप मिलान करने का मतलब क्या है, उसके सामने नंबरिंग करना, लकीर फकीर नहीं करना है। पहला यहाँ क्वेश्चन नंबर पहला के क के चौथा, ख के छठा, ग के पांचवा, घ के सातवां, ग के दूसरा, च के पहला और छ के तीसरा, ठीक है। नेक्स्ट पेज में आ जाइए, इसमें क्वेश्चन नंबर टू, इसमें है कारकों के लिए कोष्टक में दिए गए उचित शब्दों से खाली जगह को भरें। अब देखिए, क कर्म कारक को कौन चिन्ह है, को, कर्ता कारक के ने, करण कारक के से के द्वारा और संप्रदान कारक के लिए, ठीक है ना। उसमें के द्वारा होता है कि करण है कि उसके द्वारा, और इसमें खास उसी के लिए। इसमें देखिए क्वेश्चन नंबर व्याकरण बोध, व्याकरण बोध में क्या है, ग्रामर है। उदाहरण के साथ विभक्ति और वचन लिखिए। तो देखिए छात्रेषु, ये आपको पता होगा कि छात्रेषु कौन सा ये बताया हुआ है, यहाँ बहुवचन है सप्तमी, लता नाम षष्ठी बहुवचन, छात्रों षष्ठी और सप्तमी दोनों में आता है और द्विवचन है। फलाया चतुर्थी है और एक वचन है। पुस्तकेन तृतीया है, एक वचन है। क्वेश्चन नंबर टू, निर्देशों के अनुसार रूप लिखिए। क्या जैसा आदेश है उस तरह करना है।
आदेश उस तरह करना है। बालिका शब्द सप्तमी विभक्ति तब बालिकाभ्याम बालिकयो बालिकासु। नृप शब्द चतुर्थी नृपाया नृपाभ्याम नृपेभ्यः। अब वृक्ष शब्द के पंचमी वृक्षात वृक्षाभ्याम वृक्षेभ्यः। लता शब्द के षष्ठी विभक्ति लतयो लताया लताया लतयो लतानाम। अब एक्टिविटी जो है ये आपके लिए है। कारक कारक चिन्ह तथा कारक विभक्ति लिखते हुए सुंदर सुंदर चार्ट बने। जिस तरह ऊपर बताया गया है उस तरह आप फॉर्मेट बनाएंगे और सादा पेज पर <clears throat> कलर से, हर कलर से उसे <clears throat> कारक विभक्ति चिन्ह सबको चार्ट बना करके फॉर्मेट के साथ आकारांत पुल्लिंग दस गो, आकारांत स्त्रीलिंग दस गो और आकारांत नपुंसक लिंग दस गो, सबको ऊपर लिख दीजिएगा कौन लिंग है, पहले लिखिएगा, लाइन बना दीजिएगा और लिखिएगा कारक, उसके बाद में लिखिएगा चिन्ह, इसका दो कॉलम हो गया, तीसरा कॉलम में लिखिएगा विभक्ति और उसके बाद में बड़ा सा कॉलम रहेगा, उसमें रहेगा एक ऊपर में आकारांत पुल्लिंग शब्द, नर के ले लीजिए, कुकरा के ले लीजिए, असवा के ले लीजिए, बालिका के जो भी बनाना हो। और आकारांत बालिका, लता, मछका, पिपलिका, रोटिका, वाटिका, जो भी लेना है उसको ले लीजिए। और नपुंसक लिंग में फल के लीजिए, पुस्तक के लीजिए, कंदकम लीजिए, चक्रम लीजिए, जो भी आपकी जो अच्छा लगता है और उसको ले लेना है और उसको रूप लिख देना है अच्छी तरह सजा करके और समझते हुए लिखना है। जो भी काम करें थोड़ा करें लेकिन समझ के करें, ठीक है। कम बोलें ज़्यादा समझें, ठीक है, इसलिए ध्यान रखिए। और एक्टिविटी जितने भी बुक में है, जितने भी मैं लेसन पढ़ाई हूँ, जिस दिन स्कूल चलेगी और खुल जाएगी तो मैं आपके सबसे पहले एक्टिविटी खुद करवाऊंगी और आपसे इसे सुनने की क्या करूंगी, कोशिश करूंगी और आप सुनाने के लिए तैयार हैं, ठीक है। आप तब तक के लिए अगले वीडियो में वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय, ठीक, ओके।